इस वीडियो सेशन में हम बात करने जा रहे हैं कुछ एसी सेवाएं डिजिटल सेवाएं जो गुवर्मेंट द्वारा उनके नागरिकों की हित के लिए प्रदान कराई लएगी जिनमें से सबसे पहली सेवा है वो है MP Online जो की एक एसी वेबसाइट के माध्यम से दी जाने वाली सुविधा है जो मद्यप्रदेश सरकार द्वारा मद्यप्रदेश के नागरिकों को मौया कराई जा रही है MP Online सरकारी सेवाओं को नागरिक तक प्रभावी रूप से पहुचाने का एक सरल और सुरक्षत तरीका है MP Online मद्यप्रदेश सरकार की ई-गोवर्नेंस की एक महत्वपूर पहल है जिसका उद्यप्रदेश विबिन सरकार की विभागों की सेवाओं को सीधे आम नागरिकों को घर बेटे उप्लब्द कराना है MP Online Limited मद्यप्रदेश सरकार द्वारा Tata Consultancy Service Limited का सैयुक उपक्रम है यानि के MP Online Service जो है वो TCS यानि जिस कम्पनी का फुल नीम है Tata Consultancy Service द्वारा प्रदान कराई जाने वाली सेवा है विभिन सरकारी विभागों की सेवाओं को नागरिकों को ओनलाइन उप्रब्द कराने के लिए मद्यप्रदेश सरकार ने जुलाई सन 2006 में MP Online Limited Portal का गठन किया गया था यानि इसकी स्थापना सन 2006 जुलाई में की गई थी समय के साथ-साथ इसमें सेवाओं को जोड़ा जा रहा है वह सेवाएं जो नागरिकों को घर बेठे उन्हीं के स्थान पर मौजूद कराई जा रही हैं इंटरेट सुविदा के माध्यम से मध्यप्रदेश सरकार पतेश शेतर में अपनी सेवाएं ऑनलाइन प्रतान कर रही है अब समय के साथ-साथ हर एक छोटे से छोटे जिले में भी MP Online के माध्यम से मध्यप्रदेश सरकार सारी सुविदाएं नागरिकों तक हर एक छोटे से छोटे जिले तक पहुचा रही है इसके बाद है UIDAI यानि के Unique Identification Authority of India यानि के एक आधार नमबर को लेकर जो पोटल बनाये गया है जो अथारिटी है जो बॉडी है इंडिया की वो है UIDAI नई दिली में एक सरकारी एजनसी है जो आधार यूनिक आइडेंटिफिकेशन नमबर और कार्ट के लिए जारी करने वाले प्रदी करण के रूप में कारे करती है सरकार द्वारा आधार कार्ट जारी करने के लिए अवशक बुनियाद धाचे का विकास, पहचान और स्थापना के लिए एजनसी अनिवारिक किया गया है UIDAI की स्थापना सन 2009 में की गई थी जो भारत के योजना आयोग के हिस्से के रूप में कारे करती है एजनसी राजय एवं राजय के स्वामित्व वाली संस्थाओं और व्यभागों के साथ साथ सारजणिक शेत्र के बैंकों और भारतिय जीवन बीबा निगम जैसी संस्थाओं से बनी कई रेजिस्टरार एजनसीों की मदद से कार्ट जारी करती है यानि के यह बॉड़ी अपने अंदर प्राइवेट बॉड़ी को भी काम देती है और सरकारी गोवर्मेंट बॉड़ी भी इससे जुड़ी हुई है तीसरा है उमंग एप यानि के इगवर्नेंस के वर वेबसाइट के माध्यम से ही नहीं मोबाइल एप्लिकेशन के माध्यम से भी इगवर्नेंस जैसी सुवेदा नागरेतों को तक पहुचाती है जिनमें से एक है उमंग एप्लिकेशन डिजिटल इंडिया के कदम को आगे बढ़ाने के लिए एकोर पहल करते हुए प्रधान मंत्री द्वारा श्री नरेंद्र मोदी जी ने साइबर स्पेस पर वेशेशक सम्मेलन के पाँचफे संस्करण में भारत के नागरेकों के लिए एक नया एप्लिकेशन लाँच किया है इस एप का नाम है उमंग यह शब्द एक नई युक के शासन के लिए युनिफाइड मोबाइल एप्लिकेशन के लिए लिया है नई जन्रेशन के लिए यह डिवोटेड है और एसी आशा है कि अभी तक कई सारी सुविदाएं उमंग एप के माद्यम से प्रदान की जा रही है और समय के साथ इसमें और व्रदी की जाने की आशंका है और उमीध है और इसे एगवननेंस बनाने के परिकल्पना की गई है जो सभी एड्रोइड Mobile Phone, iOS Mobile Phone, Windows Devices उपयोग करता हो और Feature Phone उपयोग करता हो के लिए उपलब्ध है ये सभी, ये Application आपको सभी Mobile Phone अलग-अलग Operating System वाले Mobile Phone के लिए मौजूद है Google Users, ओ स्वारी, Android User इसे Google Play Store से डाउनलोड कर सकते है Apple User इसे App Store, iOS Store से भी डाउनलोड कर सकते है ये एक Application है जो एक ही जगा पर 100 से अधिक केंद्र और राजे सरकार की सेवाई प्रदान करती है इसे All-in-One App के का उपयोग करने करके आप केवल माउस क्लिक द्वारा सभी सरकारी संबंदित सेवाओं का प्रदर्शन कर सकते हैं यानि एक ही Platform पे सभी Departmental, State की अलग-अलग Governments के Department को एक ही Platform पर लाकर रख दिया गया है इसके लिए आपको अलग-अलग जगा पर Approach करने की अलग-अलग Websites पर Apps पर Approach करने की भी कोई ज़रत नहीं है Users बारा अलग-अलग भाशा में आप को एकसेस कर सकता है English, Hindi के अलावा कई सारी Languages कुल बारा Languages को में ये Application मौजूद है इस Application को Launch करने का मुख्य लक्ष भारत के नागरिकों को Online कुछ भी करने की अनुमती देना है बस एक क्लिक पर ये Passport, आधार, Pen Card बनाना, Gas Lander बुक करना, भविश्य निदी खाते के बारे में जानना या आधार से सम्मंदित समाधान करता है अब आगे बरते हैं Digital Locker के बारे में Digital Locker यानि के सबसे पहले बात की जाए Locker की तो Locker हम लोगों को पहले बैंक में मौजूद होते थे जिसमें हम अपने कुछ जरूरी सामान, दस्तावेज को एक सुरक्षित हातों में सौब सकते थे तो वेसे ही आज हम तुमारे पास कई सारे दस्तावेज हैं आधार कार्डे, ड्रैविंग लाइसेंसे, पैन कार्ड, पास्पोर्ड, मार्कशीट ये सारे ऐसे दस्तावेज हैं जो पन्ने के रूप में हमारे पास मौजूद हैं लेकिन पन्ना एक इस सबस्टेल से के सा अबजेक्ट है जो समय के साथ खराब होनी की संभावना बनी रहती है जिसे साथ में लेकर डेली चल पाना आसान नहीं है तो गोवर्मेंट द्वारा एक जुलाई सन 2015 में नागरिकों को पैन कार्ट, पासपोर्ट, मार्कशीट और डिग्री, प्रमाण पत्र जैसे अन्य महत्वपूर दस्तावेज को डिजिटल रूप में संग्रहित करने में मदद करने के लिए डिजिटल लॉकर सुविदा शुरू की गई है, यानि आप अपने confidential documents cloud पर upload कर सकते हैं और यह आपके साथ हमेशा डिजिटल के रूप में मौझूद रहेंगे आप जस्ट लॉग इन करके उन्हें upload कर सकते हैं और ज़रत पढ़ने पर उन्हें एक्सेस भी कर सकते हैं खोल सकते हैं, डिजिटल लॉकर भारत सरकार का एक mobile app और website है जहां आप अपने दस्तावेश, pen card, passport, mark sheet और डिगरी प्रमारपत्र मुफ्त में upload कर सकते हैं आपको अपने सभी दस्तावेश के लिए 1GB का free space मौझूद होगा, यदि कम परता है तो आप आगे plan purchase भी कर सकते हैं हाला कि 1GB space document के लिहाज से sufficient नहीं कह सकते, यह सादा ही है मूल रूप से यह एक बोतिक locker की तरह है, जहां आप अपने आभूशा और दस्तावेशो को संग्रहित कर सकते हैं लेकिन यहां पर आप अपने ornaments नहीं रख सकते हैं, यह digital locker है इसमें आप soft copyment data को store कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं, digital library के बारे में digital library एक उस्तकाले हैं, जिसमें data digital स्वरूप के print format को एक soft copy के रूप में रखा जाता है और computer द्वारा access किया जा सकता है यानि की AC किताबें, सादा मात्रा में किताबें, जो आपको hard copy में ना मिलते हुए soft copy में मौजूद रहेंगी content को स्थाई रूप से store किया जाता है और दुर्स रूप से access भी किया जा सकता है इसके फायदे जानते हैं, तो हमें digital library के बारे में और जादा समझ में आएगा digital library उपियोग करता को physical रूप से library में जाने के अवशक्ता नहीं है दुनिया भर के लोग internet connection के मांध्यम से digital library को प्राप्त कर सकते हैं आपको कोई भी book पढ़ने के लिए किसी भी library में जाने की ज़ौरत नहीं है इंटरनेट के मांध्यम से ही आप books को read कर सकते हैं और कभी भी आपको vacant होने के लिए इंतजार करने की ज़ौरत नहीं है वो सभी के लिए एक सामान मौजूद रहेगी digital library को कभी भी दिन के 24 घंटे साल के 365 दिन में एक्सिस किया जा सकता है ये 24 by 7 आपके लिए available है एक ही resource का उप्योग एक ही समय में कई उप्योग करता द्वारा किया जा सकता है यानि बहले एक book एक व्यक्ति को issue होती थी फिर हमें इंतजार करना होता था लेकिन अब ऐसा नहीं है एक ही तरह कि वो कई सारे उप्योग करता के साथ शेयर की जा सकती है पारम पर एक library store में storage में space द्वारा सिमित है digital library में बहुत अधिक जानकारी store करने की शमता होती है क्योंकि digital जानकारी के लिए उन्हें रखने के लिए बहुत कम physical स्थान की अवशक्ता होती है यानि यहां पर आपको physically infrastructure maintain करने की ज़रूरत नहीं है कोई भी setup जमाने की ज़रूरत नहीं है आप online ही आपकी text books को upload की करी हुई books को download कर सकते हैं और उन्हों को access कर सकते है एक विशेज digital library अन्य digital library से किसी भी अन्य resource को बहुत आसानी से link प्रदान करती है यानि एक library दूसरे library के साथ अपने links को share कर सकती है आप easily एक library से दूसरे library में switch हो सकते हैं एक digital library को बनाये रखने की लागत पारम पर एक library के तुलना में बहुत कम है एक पारम पर एक पुस्तकाले को करमचारी के लिए भुक्तान करने पुस्तक रख रखाओ किराय अतिरिक पुस्तकों के लिए बड़ी रकम खर्च करनी पड़ती थी digital library की इन फिसो को दूर करती है पहले के जमाने में library को maintain करने के लिए staff की जौरत पड़ती थी इसके बाद नया additions लाने के लिए additions लाने के लिए हमको अलग amount pay करना पड़ता था उसमें लागत कहीं जादा होती थी लेकिन digital library में हमें इतना cost pay नहीं करना पड़ता है और एक hidden feature जो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा वो यह है कि यहां पर paper की खपत काफी कम होती है जिस कारण से कई हद तक यह एक बहुत बड़ी पहल है परयावरण को सुरक्षित करने के लिए क्योंकि जितनी paper की खपत कम होगी उतने ही जादा पेड़ों को कम काटा जाएगा तो कई हद तक digital library को अपनाना चाहिए और इससे परयावरण को भी हम फायदा पहुंचा रहे हैं तो आज के session में हम लोगों ने बात की e-governance को लेकर government द्वारा वो user नागरिकों को प्रदान की गई कुछ web services और कुछ mobile applications जो की नागरिक के हित में है